Hi everyone, July 2023 session में जिस बच्चे ने IGNOU में एडमिशन लिया है तो क्या उसे भी री रजिस्ट्रेशन करना है या नहीं, आज की इस वीडियो में ये पॉइंट मैं क्लियर करने आया हूँ फिर से। अब देखिए, IGNOU के अंदर दो तरह के कोर्सेज होते हैं, बल्कि तीन तरह के कोर्सेज मैं रखूँगा फ़िलहाल के लिए। एक वो कोर्स जिसके एग्ज़ाम एनुअली होते हैं, एक वो कोर्स जिसके एग्ज़ाम सेमेस्टर बेस्ड होते हैं। अब इसके अंदर थोड़ा सा डिवीज़न है, सेमेस्टर बेस्ड जिसके एग्ज़ाम होते हैं उसमें कुछ कोर्स ऐसे हैं इक्का दुक्का जिसका रजिस्ट्रेशन भी सेमेस्टर बेस में होता है, और कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जिनका रजिस्ट्रेशन एनुअल मोड में होता है। तो यहाँ पर सिंपल सा मतलब है, जब भी एनुअल मोड की बात हो रही है तब तो ये बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर मानकर चलो कि जुलाई 2023 सेशन में जिस बच्चे ने एनुअल बेस प्रोग्राम में एडमिशन लिया है, फीस एनुअल बेस गई है, तो आपको री रजिस्ट्रेशन अभी नहीं करना है। आपके लिए री रजिस्ट्रेशन जुलाई 2024 सेशन में ही करना होगा। अब इसमें बहुत सारे कोर्सेज हैं, बीए हो गया, बीए ऑनर्स हो गया, बीकॉम बीएससी हो गया, एमए हो गया, एमए के काफ़ी सारे कोर्सेज हैं, ठीक है। अब क्या है जी, जो सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है, जो सेमेस्टर बेस की जहाँ तक बात है, अब सेमेस्टर बेस के अंदर कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जिनका रजिस्ट्रेशन भी सेमेस्टर वाइज है और एग्ज़ाम भी सेमेस्टर वाइज है, और कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जिनका रजिस्ट्रेशन तो एनुअल वाइज है लेकिन एग्ज़ाम सेमेस्टर वाइज है। तो यहाँ पर एक बात साफ क्लियर शब्दों में समझ लीजिए, ऐसा कोर्स जिनका रजिस्ट्रेशन और एग्ज़ाम दोनों सेमेस्टर वाइज होते हैं उन्हें री रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा january 2024 सेशन का, जिसने जुलाई 2023 में एडमिशन लिया है। और ऐसे स्टूडेंट जिनके एग्ज़ाम तो सेमेस्टर वाइज है कोर्स के अंदर, लेकिन रजिस्ट्रेशन एनुअल वाइज होता है, यानी कि फ़ीस पूरी एक साल में एक बार जाती है लेकिन एग्ज़ाम सेमेस्टर वाइज होते हैं, तो उन्हें रजिस्ट्रेशन january 2024 का नहीं करना। चूँकि फ़ीस आपकी एनुअल वाइज जा रही है तो आपको भी री रजिस्ट्रेशन जुलाई 2024 में ही करना होगा। यहाँ पर इस कोर्स का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है एमकॉम। एमकॉम के एग्जाम आप सेमेस्टर वाइज होते हैं, लेकिन एमकॉम की जो फीस है वो एनुअल वाइज ही जाती है। तो एमकॉम के लिए सेकंड सेमेस्टर में अगर आपको जून 2024 में एग्जाम देने हैं तो आपकी फ़ीस ऑलरेडी गई हुई है जुलाई 2023 में, जब आपने नया एडमिशन लिया होगा, ठीक है। तो ये सिंपल सा क्लियर कट चीज़ है जी, कोई इसमें टेंशन लेने वाली बात ही नहीं है। और मैं एक बात साफ बोलता हूँ कि मैंने री रजिस्ट्रेशन के ऊपर वीडियो बनाई हुई है कि क्या उसका प्रोसेस है, आप एक बार उस वीडियो को जाकर देखिए। उस वीडियो में जो प्रोसेस बताया गया है समर्थ पोर्टल का, उस पर अकाउंट बनाइए। अकाउंट बनाने के बाद जब आप लॉगिन करोगे तो यहाँ पे ब्लू कलर का जो बॉक्स आता है उसमें आप देख लीजिए कि आपके लिए री रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा है या नहीं आ रहा। That's it, simple clear cut चीज़ है, अगर समझ में नहीं आती चीज़ है। बाकी जो अपडेट मैं इस वीडियो में देने आया था वो मैं दे चुका हूँ। Thank you.